Hello friends, welcome to the channel Solution. आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे chemical identification test for cellulose, lignin and mucilage. Means lignin, mucilage और cellulose को किस तरीके से आइडेंटिफाई किया जाता है बाय परफॉर्मिंग केमिकल टेस्ट। इससे पहले के वीडियोस में हमने जो अदर फाइटोकेमिकल्स होते हैं उसके केमिकल आइडेंटिफिकेशन टेस्ट के बारे में बताया। इसमें मतलब अल्कोलॉइड है, ग्लाइकोसाइड, टैनिन, रेजिन, फ्लेवोनॉइड्स, ये सब के बारे में हमने ऑलरेडी हमारे चैनल में अपलोड किया हुआ है। तो आइए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो सबसे पहले हम जानते हैं cellulose. तो ये cellulose क्या होता है? cellulose एक पॉलीसेक्राइड है। पॉलीसेक्राइड है मीन्स जब इस cellulose का हाइड्रोलिसिस किया जाता है तो ये नंबर ऑफ शुगर यूनिट, यहाँ पे cellulose के केस में नंबर ऑफ ग्लूकोज यूनिट में ये ब्रेक होता है। The elimination of water molecule means ये जो ग्लूकोज यूनिट है वो cellulose में ज्वाइंड होता है, बॉन्डेड होता है बाय द बीटा वन फोर लिंकेज से। cellulose को आइडेंटिफाई करने के लिए हम कौन सा केमिकल आइडेंटिफिकेशन टेस्ट करते हैं, तो प्रोसीजर में हमने यहाँ पे लिखा हुआ है thin section of sample, means जो सैंपल जिसमें हमको cellulose को आइडेंटिफाई करना है उसका थिन सेक्शन लेते हैं और इस सेक्शन में हम आयोडीनेटेड जिंक क्लोराइड सॉल्यूशन को ऐड किया जाता है फ्यू ड्रॉप्स। उसके बाद फिर हम वन ड्रॉप आयोडीन सॉल्यूशन का ऐड करते हैं और वन ड्रॉप सल्फ्यूरिक एसिड का ऐड किया जाता है। और इसके बाद जब इस थिन सेक्शन को माइक्रोस्कोप में ऑब्जर्व किया जाता है तो जो cellulose होता है वो ब्लू या ब्लूइश वॉलेट कलर का स्कैन हो जाएगा। यहाँ पे सेल वॉल इसलिए लिखा है क्योंकि सेल वॉल में cellulose प्रेजेंट होता है। उसके बाद नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट सेट टेस्ट है thin section of sample. Means again हम थिन सेक्शन लेंगे सैम्पल का, उसमें zero point one molar iodine solution add किया जाता है फ्यू ड्रॉप, और उसके बाद उसमें सल्फ्यूरिक एसिड ऐड करते हैं। तो सेल वॉल मीन्स जो cellulose होगा उसमें वो ब्लू वॉयलेट कलर में कन्वर्ट हो जाता है। इसके बाद नेक्स्ट टेस्ट है थायोनिन टेस्ट। थायोनिन टेस्ट में क्या होता है, अगेन हम थिन सेक्शन सैंपल का लेंगे और उसके बाद उसमें थायोनिन सॉल्यूशन ऐड किया जाता है। फिफ्टीन मिनट्स के बाद उस सेक्शन को हम अल्कोहल से वॉश कर लेंगे। अल्कोहल से वॉश करने के बाद उस थिन सेक्शन को हम जब माइक्रोस्कोप में ऑब्जर्व करेंगे तो जो cellulose होता है वो ब्लू कलर में कन्वर्ट हो जाता है, मतलब cellulose का कलर ब्लू हो जाता है। तो ये हो गया different identification test for this cellulose. इसके बाद नेक्स्ट आते हैं Lignin. तो सबसे पहले जानते हैं Lignin होता क्या है। तो ये Lignin क्या होता है? Lignin एक नेचुरल कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक पॉलीमर होता है जो किससे बना हुआ होता है, वो बना हुआ होता है phenyl propanoid. Phenyl propanoid means ये इसका बिल्डिंग ब्लॉक होता है। मीन्स Lignin जो है फिनोलिक कंपाउंड होता है और ये जो Lignin है along with the cellulose form chief constituent of the wood. Means wood का ये चीफ कॉन्स्टिट्यूएंट होता है cellulose के साथ। ये हो गया Lignin के बारे में। इसके बाद नेक्स्ट इसका आइडेंटिफिकेशन टेस्ट जानते हैं। तो हम अगेन सेक्शन ऑफ ड्रग लेते हैं, थिन सेक्शन, और उसमें कंसनट्रेटेड एच सी एल डालते हैं और फ्लोरोग्लूसिनॉल सॉल्यूशन ऐड किया जाता है तो पिंक, पिंक कलर ऑब्जर्व होगा। उसके बाद हम सेक्शन ऑफ ड्रग लेंगे और उसमें सैफ्रनिन सॉल्यूशन डालेंगे तो अगेन हमको पिंक कलर ऑब्जर्व होगा।
और थायोनिन टेस्ट किया जाता है Lignin के लिए भी। इसमें हम थिन सेक्शन लेते हैं ड्रग का, थायोनिन Solution ऐड करते हैं और 15 मिनट्स के बाद अगेन उसको अल्कोहल के साथ वॉश कर दिया जाता है तो ब्लूइश वॉलेट कलर ऑब्जर्व होगा in the presence of lignin. इसके बाद नेक्स्ट आते हैं थर्ड mucilage. तो mucilage क्या होता है? mucilage जो है पॉलीसेकेराइड डेरिवेटिव होता है केमिकली। जनरली ये सल्फ्यूरिक एसिड ईस्टर होता है और यहाँ पे ईस्टर ग्रुप जो है वो कॉम्प्लेक्स पॉलीसेकेराइड होता है और mucilage को कंसिडर किया जाता है as a decomposition product of cellulose. जैसे कि एग्जांपल mucilage कंटेनिंग ड्रग का वो है इसबगोल। इसबगोल में mucilage प्रेजेंट होता है पेंटोसन एंड एल्डोबायोनिक एसिड और इस mucilage कंटेंट की वजह से इसबगोल को यूज़ किया जाता है for the treatment of chronic constipation, means इसको एज अ लैक्सेटिव यूज़ किया जाता है। तो ये हो गया mucilage के बारे में। तो सबसे पहला जो टेस्ट है for the identification of mucilage वो है रुथेनियम रेड टेस्ट। इसमें क्या किया जाता है, हम रुथेनियम रेड Solution ऐड करते हैं तो क्या कलर ऑब्जर्व होगा हमको, पिंक कलर ऑब्जर्व होगा। अगर हम टेस्ट Solution में चाइनीज इंक ऐड करते हैं तो ट्रांसपेरेंट स्फेरिकल डायलेटेड फ्रेगमेंट आपको ऑब्जर्व होगा ऑन द ब्लैक बैकग्राउंड। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट टेस्ट Solution में हम अगेन थायोनिन Solution ऐड करते हैं तो 15 मिनट्स के बाद अगर हम उसको अल्कोहल के साथ वॉश किया जाता है तो mucilage जो है उसमें वॉयलेट रेड कलर का वो में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये हो गया different chemical identification test for the cellulose, lignin and mucilage. Thank you very much for watching this video.